बहराईच के महाराजगंज इलाके में जो हुआ उसकी तस्वीरें आज तक लोगों के आखों के सामने गूम रही हैं। दिल देहला देने वाली घटना हुई। उस इलाके में आज भी सन्नाटा पसरा हुआ है। आम तोर पर यहां चेहल पैल दिखाई देती थी। लेकिन गर में हैं तो घर के अंदर रहते हैं, घर के बाहर से ताला लगा हुआ है। कोई भी किसी से बातचीत तक करने को तयार नहीं है। बहुत ही डर और खौफ है लोगों के अंदर। जब इंसा की शुरूआत हुई तो पुलिस और प्रशासन बेबस दिखाई दिया और बाद दरावनी इसलिए क्योंकि मीडिया की कहानिया सच्चाई से को सो दूर थी। हां इन कहानियों से एक राजनितिक दल को चुनाओं में जरूर बड़ी मदद मिल सकती है क्योंकि चुनाओं में जीत के लिए वोटों के ध्रूवी करन की जरूरत है। और यह आरोप भी लग र रहे थे आरोपी और घटना के मुख्य आरोपी सरफराज और उसके पांच सयोगियों के साथ मुटवेड का दावा पुलिस ने कर दिया है। तो कैसे बहराईच को लेकर सवालों में है यूपी की सरकार और क्या है इसका चुनावी करेक्शन इसी पर हम आज अपनी से स्पे गया है जो हिंसा में शाविल थे एड़ी जी लॉएंड ओर्डर अमिताब यश ने बताया कि राम गुपाल मिश्रा की जान लेने के मामले में पांच आरोप्यों के गरफतार किया गया है इन में से दो आरोपी सरफराज और फहीम को गोली लगी है दोनों को बहराईच जला वीडियो लोगों के बीच आ रहे हैं और ऐसा ही एक वीडियो अभी सामने आया है तो सरफराज और फहीम दोनों मुख्यारोपी अब्दुल हमीत के बेटें हैं इन दोनों पर आरोप है कि अपने साथियों के साथ मिलकर इन लोगों ने राम गोपाल पर गोली चलाई थी व मेरे पिता और दो भाई सर्फराज और फाहीम और एक अन्य वक को यूपी स्टीएफ 16 अक्टूबर की शाम 4 बजे यहां से उठा कर ले गई थी रुकसार ने ये भी बताया कि उनके पती और देवर को पहले ही उठाया जा चुका है लेकिन परिवार को अब तक किसी थाने स कोई जानकारी नहीं मिल पाई है कि वो लोग हैं कहां और इस बीच अब पुलिस इस पूरे मामले को मुटवेड़ बता रही है यह पूरा मामला फर्जी है ऐसे में सवाल पुलिस मुटवेड को लेकर भी उठ रहे हैं तो इससे पहले भी यूपी पुलिस पर इस तरह के उड़ते रहे हैं और ये घटना है जो हो रही है वो सरकार की नाकामी की वज़े से हो रही है सरकार अपनी नाकामी छिपाने के लिए इंकाउंटर कर रही है इंकाउंटर नई परिवाशा में हाफ इंकाउंटर और भी कई परिवाशा हैं जो सरकार ने बनाई है अगर इंकाउंटर से ही लॉइन ओर्डर बहतर हो रहा होता तो अभी उत्तपदेश कई आकड़ों में और प्रदेशों से अच्छा होता जीरो टॉल्रेंस का नारा देने वाले उन्हें खुद अपने आप पर सोचना चाहिए ये एड्मिस्टेटिव फेलियर था कि जब वहाँ पर तै था पुलिस की जानकारी में था तो आखिकार आपने शान्ति पूर ढंक से क्यों नहीं प्रॉसेशन को ले जाने दिया या उस कारक्यम को संबन क्यों नहीं करा पाई जो लोग एक शान्ति पूर तरीके से एक कस्वे गाउं का या आसपास के लोगों का कारकाम शांती पूर से संपन नहीं करा पारेंगे उनसे लौडर की क्या उम्मीद करेंगे आप अब बहराईश के माहराजगंज इलाके में फिल हाल शांती है यहां रहने वाले ज्यादा तर मुस्लिम परिवार घर छोड़ कर चले गये हैं या यह कह सकने उन्हें घर छोड़ने के लिए मजबूर कर दिया गया क्योंकि यहां रहने पर उन्हें अब डर लग रहा है ज्यादातर घरों को उपद्रवियों निशाना बनाया, जम कर तोड़ फोर की, मार पीट की और जो कुछ भी मिला उसे फूब दिया ये सब उपद्रव हुआ 13 अक्टूवर को दुर्गा प्रतिमा विसरजन यात्रा के दोरान दो समुदाय के बीच हुए टकराओं में एक 22 साल के युवक राम गोपाल मिश्रा की जान भी चली गई इस टकराओं में जैसे ही ये खबर फैली पूरा बहराइच सुलब उठा चुन चुन कर एखास समुदाय के घरों को निशाना बनाया जाने लगा तोड़ फोड की जाने लगी उन्हें मारा पीटा जाने लगा और सबसे हैरानी की बात ये है कि प्रिशासन मूख दर्शक बन कर सब कुछ देखता रहा बटोगे तो कटोगे इसकी चर्चा हो रही थी और इसी बीच टीवी चैनलों में खबर आने लगी कि राम गोपल मिश्रा को गोली मार दी गई है लेकिन इससे पहले उसका जबरदस्त तरीके से उत्पीडन किया गया था टीवी शो शुरू हो गए डिबेट्स चलने लगी लेकिन जल्दी ही पुलिस ने ये साफ कर दिया कि टीवी पर जो कुछ चल रहा है वो वाटसैप और सोचल मीडिया के खबरों से प्रेरित है जबकि सच्चाई ये नहीं है राम गोपाल की जान गोली लगने से गई उसका किसी तरह से उत्पीडन नहीं किया गया था जिस तरह की खबरे दिखाई जा रही है उसमें किसी तरह की कोई सच्चाई नहीं है ये सिर्फ और सिर्फ महद अववा है हालत ये हो गई कि बहराईज पुलिस को इसे लेकर अपील तक जारी करनी पड़ गई और अपनी अपील में पुलिस की तरफ से कहा गया कि राम गोपाल को लेकर सोशल मीडिया पर जिस तरह की प्रतार्णा की बात फैलाई जा रही है वो पूरी तरह से गलत है पोस्ट मॉटर्ण रिपोर्ट से साफ हो गया है कि राम गोपाल की जान गोली लगने से गई है इस पूरी घटना में सिर्फ राम गोपाल मिश्रा की ही जान गई है अन्य किसी की भी हिंसा में जान नहीं गई है और इसलिए सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही फर्जी और भ्रामक दावों को प्रसारित ना करें अब पुलिस एक तरफ तो अपील कर रही है लेकिन वहीं दूसरी तरफ सवाल पुलिस की भूमिका पर भी उठ रही है धरता हैं कि आखिर उसने इंसा के बाद हुए उपद्रव को लेकर क्या रुख अपनाया किया कारवाइध कि कितने उपद्रव्यों पर यह उठ रही है कि जिन लोगों प्रलाव क्सी राजनीया को बढ़ाया गया उसके पीछ कुछ राजनीतिक तक तो भी जिम्मेदार माने जा रहे हैं दरसल यूपी की नो विधान सबा सीटों पर उपचुनाओ होना है जैसा कि आप जानते हैं कि लोगसबा चुनाओ के दौरान कुछ सीटों वहां खाली हो गई थी इसके बाद से अब वहां पर उपचुनाओ होने उसकी तैयारियों में सभी लगे हुए यूपचुनाओ दोनों ही चाहे वो सत्ता पक्षो या वेपक्ष दोनों के लिए ही बेहद महत्तपूर हैं खासका सीम योगी के लिए तो बहुत ही जादा महत्तपूर हैं क्योंकि लोगसबाचुनाओ में जिस तरह के नतीजे योगी को कुरसी से हटा दिया जाएं कि यह माना जा रहा था कि सी येम योगी बिफल हुए हैं इस तरह की जो नतीजें आएं आब यूप चुनाओं के जो नतीजें हैं वह भी योगी के लिए बहुत मायने रखते हैं क्योंकि इसमें उनकी परीक्षा होनी है तो ऐसे में बी उसे तरफ बीजे पी और योगी सरकार लोगसब़ा चुनाओं की हार का बदला लेना चाहती है। लिए कहा जा रहा है कि ये जो बहराईश में घटना हुई है जो अचानक से इतना बड़ा रूप जिस घटना ने ले लिया और और इस घटना को लेकर अलग अलग तरह के दावे सोचल मीडिया पर किये जा रहे हैं गलग अलग खबरे पहलाई जा रही है और तमाम मीडिया चैनल उन खबरों को बढ़ावा दे रही हैं ये सब कहीं न कहीं इसके चुनावी कनेक्शन की और इशारा करते हैं वहीं कई के साथ यूपी में उप चुनाव भी है शायद उन्हीं चुनावों पर इसका असर पड़े इसलिए घटना करवाई गई है अब इसमें आरोपी कौन है किसके कहने पर यह सब कुछ हुआ है क्या कनेक्शन से यह तो अब जांच जो चल रही है उसमें ही सामने आएगा और य जान बूझ कर उसके पूरे परिवाल को सिफ पसाया जा रहा है सिर्फ और सिफ उन पर इस घटना का आरोप मना जा रहा है जबकि वो गलत नहीं है वही पुलिस कुछ और दावा कर रही है तो फिलहाल इस घटना को लेकर क्या सच्चा है उस पर अभी कुछ भी कहना मुश् है तो कहीं ना कहीं इसका चुनावी करेक्शन होनी की संभावना है तो इस जानकारी को लेकर आपका क्या कहना है हमें कॉमेंट करके अपनी राय जरूर दीजेगा इसी के साथ मुझे दीजिए उजाज़त देखते हैं दीवी लाइफ नमस्कार